पहलो लिडि़ें जनेंगेंट्रन ग्रिय्स अगर आप ये जानना चाहते हैं कि अगर आपकी हड्डी तूट गई है अड़ी तूटने के बाद से उसमें रॉड डला था, रॉड निकल जाने के बाद से, रॉड भी निकल गया, तो कितने दिन बाद आप दौर सकते हैं, कितने दिन बाद आप नॉर्मल हो सकते हैं, तो अन तक हमारे इस वीडियो से जूड़े रहिएगा, मैं दोक्र रामिच्वर, और्थोपेटिक सर्जन, एंटेपेनर, सोसल अक्टिविस्ट, और चेर्मन अफिसाइंग ग्रूप अफॉस्पिटल एंगलोपिया फार्मा, इंप्रावड फादर अप्टोशन एंफॉस्पिटल लबली उमें, क्या है भाई, गुसा भी होते हैं, आप लोग कभी कभी सवाल का जवाब नहीं देते हैं, तो मैं देखता हूँ कमेंटोगरम में, मैं भी बहुत बीजी प्रैक्टेशनर हूँ जी, लगबद सो मरी रोज देखता हूँ, तिन चार ऑपरेशन करता हूँ, उसमें भी कोशिष करता हूँ कि आपके हर सवालों के जवाब दो, और आप जिस तरह से हमें अपना प्यार दे रहा हैं, आप जिस तरह से आपने हमारा चैनल को बढ़ाया है, और मैं चाहूँगा कि आपका प्यार स्ने मिलता रहा है, और मैं आपको प्रामिस करता हूं कि मैं जिन वी बर आपकी सेवा करते रहूंगा, ऐसा नहीं है, जितनी मेरी जानखारी हैं मैं जरूर दूँगा, क्योंकि मैं इस पार्ट अफ माई सर्विस टूदे हीमिनिटी समझता हूं, तो चुकि आपको अगर हड़ी ठूटा हुआ था, हड़ी ठूटके जुड भी गया, जुड के बाद से आपका रॉड भी निकल गया, अब यह पूछना चाहते हैं कि कितना दिन में हम दौड सकते हैं, अब बिल्कुल आप हड़ी ठूटा, रॉड निकालने के बाद से टाका होगरा थुड़ा लगाते हैं, लो टाका होगरा निकलने में 10-15 दिन टाका निकलने के बाद से आप बिल्कुल नॉर्मल जिसा अक्टिविटी दौड़ना, खुदना, साइक्ल चलाना, सब कुछ कर स और रॉड निकलने के बाद से तो बिल्कुल आप टाका सुखने में, क्योंकि टाका जब तक नहीं सुखा है, कोई चिचेज रहता है, उस वक्त दौड़न को दिएगा तो आपका जक्खम सुखने में थोड़ा जादा समय लगता है, अधिकतर समय में 10-15 दिन, 15 दिन में ल झायका झायका जादा में लdeगन कोई लोड़़न को दूट उना में लोड़े रिए समय लगता है, अधिकतर समय डता है, जनिरले कोब दाना में लोड़, नमें लोड़ भी सक्तुत दिन, 15 दिन में लोड़ जा झाम बास समय लुजू झायका जादीश ≁र दिन, 16 दिन, 12